कि एक चीफ मिनिस्टर हो करके और इस तरह का कदम उठा रहा है। कहना नहीं चाहिए कि आज ये पोजीशन है कि कई चीफ मिनिस्टर और कई नेता ऐसे हैं जिनका बाप भी भ्रष्टाचारी था और बेटा भी भ्रष्टाचारी। दस सम्मन और अगले के जू नहीं रहेंगी। कल इसने क्या किया मैं आपको बताऊं, रांची से दिल्ली पहुंचा चार्टर्ड प्लेन से। उसके बाद इसने अगले ने अपने एडवोकेट्स वगैरह से बात की और मिडनाइट को ये गायब हो गए हैं। दूसरी बात आपको बता रहे हैं, प्रेसिडेंट को भी एक्शन लेना चाहिए। वहाँ पे सोरेन के यहाँ तुरंत ही राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए झारखंड में।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की बड़ी अपडेट सामने आ रही है झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन को लेकर के। आपको बता दें कि जमीन घोटाला मामले को लेकर के ईडी ने दसवीं बार हेमंत सोरेन को समन जारी किया था और सीधे तौर पर कहा था कि अगर आप नहीं आएंगे तो हम आ जाएंगे। और आज वही चीज देखने को मिली जब ईडी के ऑफिसर्स सीएम आवास पर पहुंचते हैं तो सीएम साहब कहाँ हैं इसी बात का ही पता नहीं चल रहा है। दरअसल इस वक्त हेमंत सोरेन कहाँ है इस बात की जानकारी के लिए तमाम ईडी की टीम जुटी हुई है। न सिर्फ दिल्ली बल्कि रांची के भी सीएम आवास में सुरक्षा बढ़ा दी गई है। तमाम जो जरूरी डॉक्यूमेंट्स है उसकी शिनाख्त की जा रही है। लेकिन यहाँ पर अहम सवाल ये उठता है कि आखिर ईडी की जांच से बच करके इस वक्त हेमंत सोरेन कहाँ पर है, जिसको लेकर के बाकायदा ईडी की जो तमाम सर्च टीम है और इसी के साथ ही जो ऑफिसर्स हैं वो उनकी तलाश कर रही है। ऐसे में बड़ा सवाल ये भी उठता है कि क्या ईडी के सवालों से बच करके हेमंत सोरेन कहीं छुप गए हैं जिसकी वजह से उनका पता नहीं चल पा रहा है। इन तमाम मुद्दे पर विस्तार से चर्चा करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त वरिष्ठ पत्रकार अजय जी। सर, स्वागत है आपका। ये यूं कहें कि स्वतंत्र भारत के इतिहास में पहली बार अपने आप में एक बड़ा मामला है जहां पर ईडी का दसवीं बार समन जाता है और बाकायदा एक राज्य के सीएम है हेमंत सोरेन, कोई छोटा मोटा भी शख्स नहीं है जो कि ईडी के इस समन का पहले तो जवाब नहीं दे रहे हैं और अब सीधे तौर पर वो लापता हो गए हैं। किसी को इस बात की ऑफिशियल जानकारी नहीं है कि हेमंत सोरेन इस वक्त कहाँ है। क्या कहेंगे इस पे?
देखिए, बड़ा ताजुब की बात है कि एक चीफ मिनिस्टर हो करके और इस तरह का कदम उठा रहा है। कहना नहीं चाहिए कि आज ये पोजीशन है कि कई चीफ मिनिस्टर और कई नेता ऐसे हैं जिनका बाप भी भ्रष्टाचारी था और बेटा भी भ्रष्टाचारी। इनका बाप भी ऐसे भाग गया था पार्लियामेंट से, ऐसे ही भाग गया था और सेंटर में मिनिस्टर था तब भाग गया था और ये भाग गए। इनकी आपको बताना है, ये आदमी इतना अलर्ट था कि पहले सम्मन पे लोग चले जाते हैं, दूसरे से में चले जाते हैं, तीसरे तीन सम्मन भेजे जाते हैं इंटरनेशनल लेवल पे। इंटरनेशनल लॉ कहता है, india का लॉ कहता है, हर जगह का लॉ कहता है। पूरे वर्ल्ड में वह है कि तीसरे सम्मन में कुर्की हो जाती है लोगों की।
कुर्की हो जाती है और लोगों का बगैर सम्मन कुर्की हो जाती है। बिहार में मनीष कश्यप की बगैर सम्मनी कुर्की हो गई थी, उसको अरेस्ट कर लिया गया। तो आपको बताना है कि इन्होंने क्या किया, दस सम्मन और अगले के जू नहीं रहेंगी। कल इसने क्या किया मैं आपको बताऊं, रांची से दिल्ली पहुंचा चार्टर्ड प्लेन से और बहुत ही टॉप का चार्टर्ड प्लेन, इतना कॉन्फिडेंस है इन्होंने रखा। उसके बाद इनने अगले ने अपने एडवोकेट्स वगैरह से बात की और मिडनाइट को ये गायब हो गए हैं, मिडनाइट को गायब हुए हैं। बाहर फोर्स भी लगी थी, इनके मोटरसाइकिल से पीछे से चोरों के तरीके भागने की वो है कि शायद ये आगे कोई दूर पे मोटरसाइकिल खड़ी थी उससे निकल गए। आप देखें कितनी बड़ी ताजुब की बात है, इतना इन्होंने भ्रष्टाचार किया। चार दशमलव पाँच एकड़ जमीन नगर निगम की, चार दशमलव पाँच एकड़ जमीन इन्होंने उसका सेल परचेस किया। नगर निगम ने, वहां के नगर निगम ने इनके खिलाफ मुकदमा दिया, तमाम इनके ऊपर घोटाले के आरोप हेमंत सोरेन के, और ये शख्स हमेशा भागता रहा, हमेशा गया नहीं।
अच्छा पत्रकार जी, यहाँ पर जरूरी बात यह भी हो जाती है कि आपके सूत्र इस वक्त क्या कहते हैं कि हेमंत सोरेन देश में ही कहीं मौजूद हैं, दिल्ली के अंदर ही कहीं मौजूद हैं, या फिर वो विदेश के लिए रवाना हो चुके हैं? क्योंकि इस वक्त सूत्र के हवाले से यही खबर सामने आ रही है कि ईडी की टीम लगातार उनके लोकेशन को ट्रैक करने की कोशिश कर रही है।
देखिए मैं आपको क्लियर कर दूं, इसके पहले भी यही पोजीशन हुई। इनके बाप जो थे पार्लियामेंट से भागे थे, सेंट्रल मिनिस्टर थे, हरियाणा गए और ऑटो से भागे थे। ऑटो से भागने के बाद वो बंगाल चले गए, आसाम चले गए। हर जगह ये फैमिली चार्टर्ड प्लेन यूज़ करती है। कल भी इन्होंने चार्टर्ड प्लेन यूज़ किया और इन्होंने पहले से ही प्लानिंग बना ली थी। ये वहाँ से आसाम से भागने चाहते थे, फिर आपको बताना सत्ताईस दिन बाद इनके फादर वो हुए थे। इनकी भी यही पोजीशन है कि ये इनका जो टेस्ट आउट जहाँ तक है अंदाज़ा ये लगाया जा रहा है, ये हरियाणा में इनके चूँकि काफ़ी वो हैं और एक बहुत वो जगह है वहाँ ही जा सकते हैं। दूसरी बात, इनको बंगाल गवर्नमेंट साथ दे सकती है और बंगाल गवर्नमेंट साथ देगी। तो ये आपको बताना है india, मगर एक तुरंत ही लुकआउट नोटिस जारी कर देनी चाहिए india गवर्नमेंट को तुरंत ही कि ये विदेश ना भाग पाए, क्योंकि हेमंत सोरेन इनके पिताजी ने भागने की कोशिश की थी मगर भाग नहीं पाए थे। और लुकआउट नोटिस जारी इनके लिए कर दें, इसके अलावा और तमाम लोगों के लिए कर दें, सबसे ज़्यादा मफलर वाले के लिए कर दें, केजरीवाल के लिए, ये भी भाग सकता है। हालांकि ये सब चीज़ें पढ़ रहा, समझ रहा कैसे भागना है क्या। और ये लालू के लिए भी, लालू भी नहीं आ रहे थे, आज लालू को ईडी घर जब घर गए फिर वो वहाँ गए हैं ईडी ऑफिस। ऐसे पाँच, ऐसे कई मिनिस्टर हैं जो आप समझ लीजिए इनके लिए लुकआउट नोटिस ये भाग सकते हैं। तीसरी एक बात आपको सबसे महत्वपूर्ण बता दें कि इनका कुछ इंटरकनेक्शन है आपस में एकता ही, जितने भ्रष्टाचारी हैं इन सब में, लालू का, स्टालिन का, स्टालिन लालू के लड़के का, स्टालिन के लड़के का, मतलब आपको बताना है बड़ा देश के अफसोस की बात है, बाप भी भ्रष्टाचारी, बेटा भी भ्रष्टाचारी, अम्मा भी भ्रष्टाचारी, बेटा भी भ्रष्टाचारी।
एक था बिहार में तो लालू सजा याफ्ता, सजा याफ्ता चारा चारा घोटाला, चारा चोर, सजा याफ्ता। उसका बेटा तेजस्वी लैंड फॉर जॉब में। ये आया शिबू सोरेन का लड़का, पार्लियामेंट के सदस्यों में पैसा खा गया, उस पर खा गया केंद्रीय मंत्री, वो भ्रष्टाचारी, उसका लड़का ये भ्रष्टाचारी। एक और है बहुत बड़ी नेता, अम्मा और बेटा दोनों भ्रष्टाचारी। अम्मा ने पत्रकारों की जमीन बेच डाली, अम्मा ने पत्रकारों की जमीन बेच डाली। एक वो है जो सनातन को गाली देता, तमिलनाडु वाला। एक और है लंबू, काला काला बुढ़ा हो गया, उसका भी लड़का सनातन को गाली देता है। ये सब भ्रष्टाचारियों को आपको बताएं लुकआउट नोटिस हो जानी चाहिए। इनकी आपस में एकता है, कहना नहीं चाहिए। ये लगता है उस जन्म के मौसेरे भाई थे, इस जन्म के मौसेरे भाई हैं। और आपको बतलाना है कि ये भागने का इनकी जो है, इन्होंने इतने घपले किए, इतने घपले किए, आधी रात को भागने वाला पहला चीफ मिनिस्टर, आखिर लड़का किसका है? शिबू सोरेन का बाप भी भगोड़ा था। ये सब लीडर भगोड़े हो गए। इनको आपको बताना है, इनको अभी तुरंत ही कार्रवाई होनी चाहिए। दूसरी बात, तीन सम्मन के बाद इसमें केंद्र को सख्त लेना। दूसरी बात आपको बताना है, प्रेसिडेंट को भी एक्शन लेना चाहिए। वहाँ पे सोरेन के यहाँ तुरंत ही राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए। झारखंड में एक चीज़ आप नोट कर लीजिए, लोकसभा का चुनाव और विधानसभा का चुनाव झारखंड में एक साथ होगा, ये आप निश्चित नोट कर लीजिए। और Congress ने क्या किया, बेचैन है, बेचैन है। उन्होंने क्या कहा है, अभी Rahul gandhi ने एक बयान दिलवाया है अपने उसको, sonia gandhi ने तुरंत ही एक्शन लेकर के, और कि Congress के जितने भी एमएलए हैं रांची में, वो तुरंत रांची में पहुंच जाए। उधर शिबू सोरेन ने आपको बताया, वहाँ मुख्यमंत्री आवास पे और वहाँ पे इनके शिबू सोरेन के आवास में delhi में यहाँ ज़बरदस्त भीड़ लगी हुई है। इन्होंने अपने समर्थकों बना लिए और ये झगड़ा करने की BJP कार्यालय में फोन लगा दे। इनपुट ये आ रहा है कि BJP कार्यालय में हमला हो सकता है, ये इनपुट आ रहा है, ये आ रहा है इसमें झारखंड में। दूसरा बिहार का इनपुट आ रहा है कि मनीष कश्यप पे जानलेवा हमला, कातिलाना हमला हो सकता, तुरंत जेड श्रेणी की सुरक्षा कराई जाए। और झारखंड में अभी तुरंत BJP कार्यालय में, सीएम हाउस में, इन सब जगह तुरंत फोर्स तैनात हो गया है। और यही पोजीशन आपको बता रहे हैं delhi में, delhi में भी भाग सकता है, भाग सकता है। लोग ये ध्यान रखें, पुलिस ये ध्यान रखे कि मफलर लगा करके केजरीवाल ना भाग पाए।
बफलर लगा करके केजरीवाल ने भाग। और आपको बता रहे हैं कि इस समय की जो स्थिति है वो इतनी ज़्यादा टफ हो गई है, इतनी ज़्यादा टफ हो गई, इनके आदमी पूरी Congress लग गई है। और ये कल चार्टर्ड प्लेन वाली न्यूज़ बिल्कुल कंफर्म है, ये रांची से delhi आए। क्यों चार्टर्ड प्लेन से आए जब फ्लाइट थी? इसका मतलब ये शख्स जो है पूरी इनके पीछे बैकिंग है इंडी गठबंधन की। और आपको बताना है पता नहीं क्या है, Rahul gandhi जहां जा रहा है वहीं पे कुछ न कुछ कहर हो जा रहा है। आपको बताना है वहाँ से निकला, वहाँ से निकल के आए नॉर्थ ईस्ट से, वहाँ जगह जगह झगड़ा हो रहा है। अब ये बंगाल में आए तो इनको मना कर दिया कि वहाँ बंगाल में, ये बिहार अभी पहुँच ही नहीं पाए। बिहार में पता चला इनका जो सबसे खास एक आदमी सिर्फ लालू बेचारा शादी के लिए इच्छुक था, शादी के लिए, वो भी बेचारे को ईडी ने बुला लिया। कल उसके लड़के की बहुत पूछताछ है। अब ये झारखंड जाने को दे, झारखंड में पता चला वो जा रहे हैं। इनके पैर जहां जहां पड़ रहे हैं वहीं सत्यानाश हो रहा, भस्मा सुना है Rahul gandhi. ये इनका प्यारा दोस्त, मगर दोस्ती किस बात की है? ये दोस्ती आपको बता रहे हैं भ्रष्टाचारियों की दोस्ती है। और इनका गठबंधन ही इंडी गठबंधन आपको बता रहे हैं सलाखों के पीछे होंगे, ये इसमें कोई शक नहीं है। ये सलाखों के पीछे बहुत आप समझ ले इतना भ्रष्टाचार, इतनी अराजकता किया है झारखंड में, लोगों का जीना दूभर था। और इसमें तुरंत एक्शन ले करके पता नहीं क्यों आपको बताना है। सबसे दुखद बात यह, दस सम्मन के बाद भी अरेस्ट नहीं किया गया, ये बड़ी मतलब बहुत दुखद होता है। बा-, यही बंगाल में हुआ, ईडी की टीम पे हमला हुआ। ईडी की टीम को सख्त होना चाहिए। और जो आज जैसे लालू का हुआ है, लालू के यहाँ गई, और कल तेजस्वी जी का, आप ये देखिएगा वो दिन दूर नहीं है, ये जाड़ा जो ही खत्म होगा अप्रैल महीने में काफ़ी लोग आपको बता रहे हैं सलाखों के पीछे होंगे, जुल्मी सलाखों के पीछे होना चाहिए। और इन लोगों को सियासत से दूध की मक्खी के तरीके फेंक देना चाहिए। अफसोस है कि देखिए पूरे देश में क्या हो रहा, बाप भी भ्रष्टाचारी, बेटा भी भ्रष्टाचारी, ये स्थिति है।
फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के अजय पत्रकार जी ने अपनी राय रखी और इनका कहना यह है कि 10 बार ईडी के द्वारा समन जारी किया गया, लेकिन अफसोस की बात है कि हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी नहीं हुई और उसका नतीजा आज ये हुआ कि वो लापता हो चुके हैं। वो कहाँ गए हैं इस बात की खबर किसी को नहीं मिल पा रही है। अब पत्रकार जी का ये भी कहना है कि जल्द ही Arvind kejriwal पर भी नजरें रखी जाएं, क्योंकि उन पर भी कई दफा ईडी ने समन जारी कर दिया है। कहीं ऐसा ना हो कि कल की डेट में Arvind kejriwal भी लापता हो जाएं और इसकी खबर किसी को ना मिले। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।